Hello everyone, today we will start new topic, uh, new topic of this chapter, industrial regions. Factors like availability of raw material, power supply, land, market play an important role in the establishment of an industry. किसी भी इंडस्ट्री को अगर इस्टेब्लिश करना है तो उसके लिए कुछ फैक्टर्स होते हैं जिनकी अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, जैसे कि raw material, power supply, electricity भी होना ज़रूरी है, नहीं तो मशीन्स कैसे वर्क करेगी। वहाँ पर लैंड भी प्रॉपर होना चाहिए जहाँ पर इंडस्ट्री आपको ओपन करनी है, मार्केट अच्छा होना चाहिए वहाँ पर। ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं जिनका होना ज़रूरी है किसी भी इंडस्ट्री को अगर आपको इस्टेब्लिश करना है तो। All this factors can not be necessarily found at one place. अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि एक ही जगह पर आपको ये सारे फैक्टर्स मिल जाए, इसीलिए जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है इंडस्ट्रीज़ का वो अनइवन होता है वर्ल्ड के अंदर, कि कहीं पर इस्टेब्लिश हो रही हैं कहीं पर नहीं हो पा रही है, क्योंकि ये सारे फैक्टर्स की अवेलेबिलिटी एक ही जगह पर होना पॉसिबल नहीं होता है। So regions where industries are concentrated in large number are usually referred as industrial regions. तो जो रीजन होता है जहाँ पर इंडस्ट्रीज ज़्यादा नंबर में स्टैब्लिश होती है उस रीजन को कहते हैं हम industrial regions. Following are the four major industrial regions of the world. Four major industrial regions है वर्ल्ड के अंदर। First one is eastern part of North America, second western and central Europe, third eastern Europe and fourth one is eastern Asia. So जो ये मैप दिया हुआ है वर्ल्ड का, इसके अंदर जो ये रेड कलर से जितना भी बनाया हुआ है ये सब इंडस्ट्रियल रीजन है। Okay, major industrial regions of India. अब वो तो वर्ल्ड की थी, अब इंडिया की। इंडिया में कौन कौन से इंडस्ट्रियल रीजन है? Gujarat region, Mumbai Pune region, Bengaluru Tamil Nadu region, Kollam Thiruvananthapuram region, Visakhapatnam Guntur region, Hooghly basin region, Chota Nagpur region and Gurgaon Delhi Meerut region. Okay, ये इंडिया का मैप है। इसके अंदर जितना भी ये ग्रीन कलर से बनाए हुए हैं ये इंडस्ट्रियल रीजन है इंडिया की। So major industries, we find a wide range of industries across the world. They include engineering, metallurgical, cement, textile, food processing, beverages, transport equipment, chemicals, etc. ये सारी इंडस्ट्रीज हैं, इन टाइप की इंडस्ट्रीज होती है इंडिया के अंदर। We are going to learn about three most important industries of the world. हम इस चैप्टर में थ्री इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल रीजन्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि वर्ल्ड के अंदर हैं। Iron and steel, textile and information technology. ये मेन थ्री इंडस्ट्रीज इंपॉर्टेंट होती है, इनके बारे में हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। Countries like USA, Germany, Russia, China, Japan had a good concentration of iron and steel industries. इन सारी कंट्रीज में आयरन और स्टील इंडस्ट्रीज है। India, Japan, South Korea, Hong Kong, Thailand led in textile industries. और ये जो कंट्रीज़ है इंडिया, जापान, ये सारी कंट्रीज़ में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ ज़्यादा है। Silicon Valley in Central California and Bangalore in India are the major centre of information technology, जिसे हम आई आई टी कहते हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो ज़्यादा सेंट्रल कैलिफोर्निया और इंडिया के बैंगलोर में है।
तो फर्स्ट है iron and steel industry. It is considered as a feeder और बेसिक इंडस्ट्री। ये एक हम एक बेसिक इंडस्ट्री कह सकते हैं क्योंकि आजकल जितने भी हम इक्विपमेंट यूज़ करते हैं मोस्टली वो आयरन और स्टील के ही बने हुए होते हैं। इट मैन्युफैक्चर्स मशीन्स, हम इतनी सारी मशीन्स यूज़ करते हैं, टूल्स यूज़ करते हैं, बहुत सारे इक्विपमेंट्स हम लोग यूज़ करते हैं जो कि आयरन या स्टील के बने हुए होते हैं। तो ये एक रॉ मटेरियल होता है अदर इंडस्ट्रीज़ के लिए भी। Index of industrial growth of a nation can be measured by the production of iron and steel. किसी भी नेशन के ग्रोथ के लिए, इंडस्ट्रियल ग्रोथ के लिए इनका प्रोडक्शन होना ज़रूरी होता है। Iron and steel industry use iron ore, limestone, coal, manganese as a major raw material. Iron और स्टील इंडस्ट्रीज़ के अंदर जो रॉ मटेरियल यूज़ किया जाता है वो मेजर मेनली आयरन ओर होता है, लाइमस्टोन होता है, कोल होता है और मैग्नीज होता है। Other inputs involve are capital. अब जो और इनपुट्स लगाए जाते हैं वो होता है कैपिटल मीन्स मनी। मनी का होना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, बिना मनी के तो हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं। साइट, साइट मीन्स लैंड, वहाँ की किस साइट पर वो स्टैब्लिश हो रही है इंडस्ट्री वो भी होना ज़रूरी है। लेबर, वर्कर भी होना ज़रूरी होता है और infrastructure. The mixture of iron ore, coal and limestone are smelted together in blast furnace. ऐसे बड़े से ब्लास्ट फर्नेस होते हैं, उसके अंदर आयरन ओर, कोल और लाइमस्टोन को साथ में स्मेल्ट किया जाता है। The pig iron obtained after smelting is refined. अब जो आयरन मिलता है स्मेल्टिंग के बाद उसे रिफाइन किया जाता है, फिर उसमें कार्बन मिक्स किया जाता है जिससे कि स्टील बनता है। फिर उन्हें रॉड्स, वायर्स और शीट्स बनाई जाती है उनसे। Metals like aluminium, copper, nickel are mixed with steel to get special alloys that make it tough, hard और anti rust steel. Alloy means होता है जब टू और मोर मेटल को हम लोग मिक्स करते हैं तो उसे एलॉय कहा जाता है। तो एल्यूमिनियम, कॉपर, निकल इन सबको मिक्स किया जाता है स्टील के साथ, जिसके जिसकी वजह से वो टफ, हार्ड और एंटी रस्ट होता है, मीन्स उसमें जंग नहीं लगती है। The steel makes the backbone of almost every industry in the modern time. जो स्टील है वो मेनली सभी इंडस्ट्रीज़ के बैकबोन होती है क्योंकि मोस्टली जितने भी इक्विपमेंट्स बनते हैं वो स्टील से ही बनते हैं। Iron and steel are the basic materials that are used in almost everything we use and otherwise also the tills tools used to manufacture items other than that of steel are the tools or machinery made of iron and steel. Means of transport जैसे कि एरोप्लेन से, शिप्स हैं, ट्रेन से, कार है, बाइसिकल है, इनका भी जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो आयरन और स्टील का ही बना हुआ होता है। सो स्टील मशीनरी और equipment are used to drill oil from oil wells, mines. अब माइंस में से मिनरल्स निकालने हो, ऑयल वेल में से ऑयल निकालना हो, तो इनमें भी जो मशीनरी यूज़ होती है वो आयरन और स्टील की ही बनी हुई होती है। हमारे जो डेली यूटिलिटी के आइटम होते हैं, जैसे कि हम लोग घरों में यूटेंसिल्स यूज़ करते हैं, बर्तन, नीडल्स है, फर्नीचर है, इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस है, बाथरूम फिटिंग है, एटसेट्रा, ये सारे स्टील के ही बने हुए होते हैं। So construction framework of large buildings और machines used at farms are also made of steels. कोई कंस्ट्रक्शन करना हो बड़ी बिल्डिंग का तो उसमें भी मशीन्स यूज़ की जाती है, तो वो सारे आयरन और स्टील की बनी हुई होती है, इसलिए इसे हम एक बेसिक रॉ मटेरियल मानते हैं।
Iron and steel industry is a raw material oriented industry which is largely developed in region where iron ore and coal are available in the same vicinity. Cheap labor, good network of transport and market have been some other advantageous factors that have supported the establishment of iron and steel industries in the four major states of North India. Uh, जो ये नॉर्थ इंडिया के फोर स्टेट्स के नेम दिए हुए हैं, झारखंड, वेस्ट बंगाल, ओडिशा एंड छत्तीसगढ़। यहाँ पर इस्टेब्लिशमेंट बहुत अच्छा है आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री का, क्योंकि यहाँ पे लेबर भी चीप रेट्स में मिल जाते हैं, यहाँ पे ट्रांसपोर्ट सिस्टम का नेटवर्क भी बहुत अच्छा है और यहाँ का मार्केट भी अच्छा है जो कि सपोर्ट करता है उनको, इसलिए यहाँ पर ज़्यादा इंडस्ट्रीज ओपनड है। The important centre in this states are Jamshedpur, Rourkela, Bokaro, Durgapur, Bhilai and Burhanpur. South India has important iron steel centers at Salem in Tamil Nadu, Visakhapatnam in Andhra Pradesh and Bhadravati and Vijayanagar in Karnataka. Okay, यहाँ पर इन सारी जगहों पर ये इंडस्ट्रीज ओपनड है। <clears throat> नाउ जमशेदपुर इन इंडिया। अब इंडिया में जो जमशेदपुर है वहाँ का बताया है, एक फ्रेंड की कॉन्वर्सेशन दी हुई है टू फ्रेंड्स की। Dear Gloria, how are you doing? I received your letter yesterday evening in which you asked me to provide you with some details on the setup of first iron and steel industry in India. My grandpa shared the story of TISCO which I am sharing with you. अब एक फ्रेंड है ग्लोरिया जो कि कहाँ की है, यूएसए की है, पिट्सबर्ग में। और ये जो कॉन्वर्सेशन है ये उसके फ्रेंड है रिया जो कि इंडिया में रहती है, उन दोनों की कॉन्वर्सेशन बताई गई है। तो रिया बोलती है कि ग्लोरिया तुमने मुझसे पूछा था कि फर्स्ट आयरन और स्टील इंडस्ट्री इंडिया में कब स्टार्ट हुई थी, उसकी डिटेल्स तुमने मुझसे मांगी थी, तो मेरे ग्रैंडपा ने मुझसे शेयर की है, वो स्टोरी है टिस्को कंपनी की जो कि मैं तुम्हें बता रही हूँ। तो जब इंडिपेंडेंस का टाइम था तब Tata iron and steel company limited, okay, this is the full form of TISCO, Tata iron and steel company limited. ये ओनली आयरन और स्टील प्लांट था जो कि इंडिया में वर्क कर रहा था। उस समय पे ये प्राइवेटली ओन्ड था, लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद बहुत सारे गवर्नमेंट ने इंडियन गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स लेके आए वो लोग ताकि वो आयरन और स्टील प्लांट्स को ओपन कर सके। So here I am going to tell you about the setting up of TISCO, also known as Tata iron and steel company limited. ये कहाँ पर प्रेजेंट है? River Kharka and Subarnarekha at a place called Sakchi in Jharkhand. Okay, ये झारखंड में है। TISCO was started in the year of 1907। 1907 में स्टार्ट हुई थी company. Sakchi was later on renamed as Jamshedpur. इसको बाद में इसको जमशेदपुर नाम दे दिया गया। This iron and steel plant had been the most appropriate one in terms of geographical factors. यहाँ के जो Geographical फैक्टर है वो बहुत अच्छे हैं। Factors that supported the setting up of steel plant at Sakchi were, were as follows. It was almost 32 kilometer away from Kalimati station, which lies on the Bengal Nagpur railway line. Okay, ये कालीमती स्टेशन से 30 किलोमीटर दूर है। Coal, iron ore and manganese deposits were available in close proximity. यहाँ पर कोल, आयरन और मैंगनीज डिपॉजिट्स भी अच्छे से है। और साक्षी वर वो also Very close to Kolkata which was a very large market. ये कोलकाता से नियर बाय है, जहाँ का मार्केट बहुत अच्छा है और बड़ा है। Jharia coalfields provided coal for TISCO and reserves of iron ore, dolomite, limestone and manganese were available in Odisha and Chhattisgarh. River Kharkai and Subarnarekha supplied sufficient water to the steel plant. यहाँ से वाटर सप्लाई भी अच्छा होता है उस प्लांट में, एडिक्वेट कैपिटल सपोर्ट भी है क्योंकि वहाँ पे गवर्नमेंट इनिशिएट करती है ताकि उसका लेटर डेवलपमेंट हो सके। In Jamshedpur after the establishment of TISCO various industrial plants were setup. अब टिस्को के एस्टैब्लिशमेंट के बाद वहाँ पर बहुत सारे और इंडस्ट्रियल प्लांट्स भी सेटअप हुए which produce locomotive parts, machinery, agricultural equipment, chemicals, tin plate, cable and wire, जहाँ पर इन सारी चीज़ों का प्रोडक्शन होता है। टिस्को के डेवलपमेंट एक इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए बूस्ट था इंडिया में। All sectors of Indian history, industry are largely dependent on the iron and steel industry for their basic infrastructure. Okay, बहुत सारी जो इंडियन इंडस्ट्रीज हैं वो इन पे डिपेंडेंट होती है आयरन और स्टील इंडस्ट्री पर। Indian iron and steel industry comprises large integrated steel plants along with mini steel mills. It also consists of rolling mills, ancillary industries and secondary producers. So this was all about TISCO in India. Okay, अब रिया ने अपना कॉन्वर्सेशन ख़त्म कर दिया। उसने इंडिया की जो स्टील प्लांट है जो कि जमशेदपुर में है, टिस्को प्लांट, उसकी डिटेल्स दी है। अब जो ग्लोरिया है वो बताएगी कि उनके यूएसए में जो पिट्सबर्ग है वहाँ पर क्या है। So one of the important steel cities in United States of America is Pittsburgh, which is, uh, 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 viable in terms of location. यहाँ पर जो स्टील इंडस्ट्री है वो कहाँ पर प्रेजेंट है? यूएसए में पिट्सबर्ग के अंदर। The steel industry located here obtained its iron ore from Minnesota iron mines located about 1500 kilometer away. यहाँ पर जो स्टील इंडस्ट्री है वो कहाँ पर लोकेटेड है? लोकेटेड है वो पिट्सबर्ग में, और उसे आयरन ओर मिलता है मिनिस्टोसा, मिनो, माइनसोटा से, जो कि 1500 किलोमीटर दूर है वहाँ से। Famous Great Lake waterway connects this mine with Pittsburgh as one of the cheapest and best waterways. जो ग्रेट लेक है वो वहाँ से कनेक्ट है, जो कि बेस्ट और चीप है वाटरवे, जहाँ से वो लोग ट्रांसपोर्ट इजीली कर सकते हैं। Further ore is carried carried from Great Lakes to Pittsburgh by train. बाद में ग्रेट लेक से पिट्सबर्ग तक जाने के लिए वो लोग ट्रेन का यूज़ करते हैं। The water for industry supplied by Ohio, Allegheny and Monongahela rivers. Coal is obtained from local areas around Pittsburgh. Coal जो है वो पिट्सबर्ग के लोकल एरिया के अराउंड से मिल जाता है। In present time there are very few steel mills left in Pittsburgh. बहुत ही कम स्टील मिल्स है अब पिट्सबर्ग में। Now they are confined to the valleys of river Monongahela, Allegheny river and along the Ohio river. Finish steel is transported through land and water routes to the market. अब जो स्टील बन जाता है उसे ट्रांसपोर्ट किया जाता है वाटर या लैंड रूट के थ्रू। बहुत सारी अदर फैक्ट्रीज भी वहाँ पर सिचुएटेड है पिट्सबर्ग रीजन में।
जो कि स्टील को प्रोड्यूस करती है और as a raw material use करती है ताकि वो heavy machinery, rails, rail road equipment बना सके। ओके, ये कॉन्वर्सेशन हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट इंडस्ट्री है cotton textile industry. One of the oldest and most important industry of world is textile industry. India में जो सबसे ज़्यादा पुरानी और इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज हैं वर्ल्ड के अंदर वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है। The term textile denotes to weave which is of Latin origin of water texere. जो टेक्सटाइल वर्ड है उसका मतलब होता है वीव, जो कि लैटिन वर्ड ओरिजिन है टेक्सर से। Plants and animal provide the basic raw material for textile. जो प्लांट्स और एनिमल प्रोडक्शन होता है, सॉरी, जो प्लांट्स और एनिमल से चीज़ें मिलती हैं वो रॉ मटेरियल होता है टेक्सटाइल के लिए। Natural fibres comprise cotton, jute, flax, silk, wool, whereas nylon, rayon, polyester are the synthetic और मैनमेड फाइबर्स। नेचुरल फाइबर्स वो होते हैं जो कि हमें नेचुरली मिलते हैं एनवायरनमेंट से, जैसे कि कॉटन है, जूट है, फ्लैक्स है, सिल्क है जो कि हमें सिल्क वर्म से मिलता है, वूल है जो कि हमें शिप से मिलता है। तो ये सारे नेचुरल फाइबर्स है। और कुछ सिंथेटिक या मैनमेड फाइबर होते हैं जो कि मैन के द्वारा बनाए गए हैं, जैसे कि नाइलॉन, रेयॉन, पॉलिस्टर, ये सब सिंथेटिक और मैनमेड फाइबर्स है। ओके, कॉटन जो है वो मोस्ट पॉपुलर फाइबर है। A dramatic change were witnessed in textile industry after the industrial revolution. Hand spinning cotton fabric was soon taken over by the power looms. जो हैंड स्पिनिंग कॉटन फैब्रिक हुआ था, हुआ करता था पहले हैंड से बनाया जाता था, उसे पावर लूम्स ने टेक ओवर कर लिया। This development help Britain to set up the first of its type of cotton textile industry. इसके डेवलपमेंट से ब्रिटेन ने सबसे पहले कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री सेटअप की थी वर्ल्ड के अंदर। And afterward in different parts of the world, India, USA, China and Japan today led in the production of cotton textiles. Okay, now ये सारी कंट्रीज लीड कर रही हैं कॉटन टेक्सटाइल के प्रोडक्शन में। ये फिगर में कॉटन टेक्सटाइल बताया गया है कि इस टाइप का सेटअप होता है पूरा। फिर ये कॉटन क्लॉथ्स जो हम लोग के यूज़ करते हैं। India has been producing cotton textile of excellent quality since very early times. India जो है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का कॉटन टेक्सटाइल प्रोड्यूस करता है। It enjoyed a wide market for its hand spun and hand woven fabric. After being colonized by British, it could not withstand the cheap and fine quality fabric spun on the mechanized machines, and soon traditional Indian handmade fabric lost its market because its production was expensive and time consuming. Uh, जब ब्रिटिशर्स ने कॉलोनाइज कर लिया था इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, उसके बाद जो चीप और फाइन क्वालिटी फैब्रिक की थी वो मैकेनाइज्ड मशीन्स के द्वारा बनाई जाती थी। इसलिए ट्रेडिशनल इंडियन जो हैंड फैब्रिक हुआ था, था वो लोग मार्केट में लॉस्ट हो गए क्योंकि वो बाद में मशीन से बनने लग गए, इसलिए इसका प्रोडक्शन जो है वो एक्सपेंसिव और टाइम कंज्यूमिंग हो गया था।
In 1818, India established its first textile mill near Kolkata at Fort Gloucester, which was closed soon after some time. सबसे पहले इंडिया में फर्स्ट टेक्सटाइल मिल कहाँ पर बनी थी? कोलकाता में बनी थी 1818 में, लेकिन थोड़े ही टाइम में वो बंद हो गई। ईयर 1854 में marked successful establishment of first mechanised textile mill in Mumbai. उसके बाद 1854 में मुंबई के अंदर ही मैकेनाइज्ड टेक्सटाइल मिल ओपन हुई थी। Factors that favoured this establishment was were availability of raw material, warm, moist climate of the region, skilled labor and a port to import machines. ये सारे फैक्टर्स उनके फेवर में थे एस्टैब्लिशमेंट ऑफ इंडस्ट्री के, क्योंकि वहाँ पे रॉ मटेरियल भी अवेलेबल था इजीली, वहाँ का जो क्लाइमेट है वो वार्म और मॉइस्ट है, स्किल्ड लेबर, लेबर जो थे वो भी स्किल्ड थे, और वहाँ पर पोर्ट भी है इम्पॉर्टेंट इम्पोर्ट करने के लिए मशीन्स को। Primarily, the favorable humid climate encouraged textile industry to flourish in the states of Maharashtra and Gujarat. पहले तो महाराष्ट्र और गुजरात के अंदर टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को इंकरेज किया गया क्योंकि वहाँ का क्लाइमेट जो ह्यूमिड है, जो कि उनकी स्टैब्लिशमेंट के लिए फेवरेबल होता है। लेकिन today advancement of technology has made humidity to be made available artificially at any place, which is help to set up this industry in parts of other parts of India as well. लेकिन अभी टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा एडवांस हो चुकी है कि आप ह्यूमिडिटी को भी आर्टिफिशियली कहीं पर भी वो टेम्परेचर आप उस सब इस, उस हिसाब का बना सकते हो कि वो इंडस्ट्री के लिए जो सुटेबल हो। इसलिए जो अदर पार्ट्स हैं इंडिया के वहाँ पर भी कम इंडस्ट्रीज इस्टेब्लिश हो चुकी है। Some of the important center where total, uh, cotton textile industries have been set up are Ludhiana, Panipat, Kanpur, Kolkata, Ahmedabad, Mumbai, Chennai, Puducherry and Coimbatore. इन सारी स्टेट्स में कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज सेटअप है। Categorize the given fabrics on the basis of their source. Okay, now next Ahmedabad in India. Located on the bank of Sabarmati River, the city of Ahmedabad had in its credit the establishment of its first mill for the state of Gujarat in year 1859. Ahmedabad कहाँ पर लोकेटेड है? साबरमती रिवर के नियर, और यहाँ पर फर्स्ट मिल एस्टैब्लिश हुई थी गुजरात के अंदर 1859 में। Mumbai was the largest textile city of India, followed by Ahmedabad and became famous as the Manchester of India. Mumbai के बाद जो फर्स्ट लार्जेस्ट कॉटन टेक्सटाइल है वो अहमदाबाद में है। यहाँ पे जो following factors favour to develop the textile mills in Ahmedabad, यहाँ पे जो फैक्टर्स फेवर्ड करते हैं वो है Ahmedabad being situated in the close vicinity of cotton growing area, ensured easy availability of raw material. जो अहमदाबाद है वो कॉटन ग्रोइंग एरिया के नियर बाय सिचुएटेड है, इसलिए वहाँ पर रॉ मटेरियल ईजीली अवेलेबल हो जाते हैं। लैंड की अवेलेबिलिटी भी बहुत ईजीली है क्योंकि वहाँ के जो फ्लैट लैंड है वो फ्लैट है। क्लाइमेट जो है अहमदाबाद का वो भी आइडियल है स्पिनिंग और वीविंग के लिए, और जो स्किल्ड और सेमी स्किल्ड लेबर है वो भी इजीली अवेलेबल हो जाते हैं क्योंकि गुजरात और महाराष्ट्र जो है वो डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज़ हैं।
मार्केट भी वहाँ का बहुत अच्छा है और वहाँ पर रोडवेज़, रेलवेज़, ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी वहाँ का बहुत अच्छा है और मशीनरी और एक्सपोर्ट की जाती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो की जाती है कॉटन टेक्सटाइल्स को, वो भी मुंबई पोर्ट के थ्रू ईजीली पॉसिबल हो जाता है। Ahmedabad textile mills have witnessed some problems in recent years. Many textile mills have been closed down. Ahmedabad में जो टेक्सटाइल मिल्स है वो उनमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है रिसेंटली, इसलिए बहुत सारे टेक्सटाइल मिल्स बंद हो चुकी है। मेन रीज़न ये है would have been the emergence of new textile mills in the country as well as ignorance in upgrading the technology and machines in textile mills of Ahmedabad. वो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि कंट्री के अंदर बहुत सारे टेक्सटाइल मिल्स खुल चुकी हैं और जो टेक्नोलॉजी को लोग इग्नोर कर रहे हैं उसकी वजह से अहमदाबाद में टेक्सटाइल मिल्स बंद हो रही है। Now Osaka in Japan, an import important textile center of Japan is Osaka and it is known by the name of Manchester of Japan. Following geographical factors help large in development of textile industry. Osaka experienced the warm and humid climate, easy availability of land, adequate water supply, easy availability of labor. USA, China, Egypt, India are the countries from where Osaka imports the raw material, as Osaka's textile industry rely totally upon the important of, uh, import of raw materials. Import of raw cotton and export of textile is possible through port, and the good quality and low price of finished product encourages the export to the market. Okay, ये सारे फेवरेबल कंडीशंस है जिसकी वजह से जापान में टेक्सटाइल मिल्स ओपेंड है। Although the city of Osaka has been one of the important textile cities, but presently iron and steel, automobiles, shipbuilding, electrical equipment, machinery, cement had substituted the cotton textile mills in Osaka. Now last है information technology. Industry of information technology consists of processing, storage and distribution of information across the globe. Globe के अक्रॉस जितनी भी इंफॉर्मेशन डिस्ट्रीब्यूशन है, the industry of information technology consist of क्या होता है information industries, information technology industries के अंदर की जो प्रोसेसिंग है, स्टोरेज है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंफॉर्मेशन है ग्लोब के अक्रॉस, वो सारी डिटेल्स इसमें दी जाती है। With the changing time, technology, politics, socio economic conditions has rapidly increased the IT industry across the globe. Changing time के साथ जो टेक्नोलॉजी है, पॉलिटिक्स है, सोशियो इकोनॉमिक जो कंडीशंस है वो रैपिडली इंक्रीज हो रही है IT industries के अंदर। Factors that influence establishment of this industry include availability of resource, resource की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए, कैपिटल भी उनके पास अच्छी होनी चाहिए। सिलिकॉन वैली जो है कैलिफोर्निया के अंदर और इंडिया के अंदर जो बेंगलुरु है वहाँ पर मेजर IT industries हैं। Located on the Deccan Plateau, city of Bangalore is a major IT hub in India, which is also known as the name Silicon Plateau. Bengaluru जो सिटी वो कहाँ पर लोकेटेड है? डेक्कन प्लेट्यू के डेक्कन प्लेट्यू में लोकेटेड है तो एक मेजर आईटी हब है इंडिया के लिए, जिसे सिलिकॉन प्लेट्यू भी कहा जाता है। The city experiences mild climate throughout the year. यहाँ का क्लाइमेट एकदम माइल्ड होता है पूरे साल। It is experienced and skilled managerial workforce. यहाँ के जो मैनेजरियल वर्क वर्कर्स हैं वो लोग स्किल्ड हैं और एक्सपीरियंस्ड हैं। City of Bangalore is very neat and clean with the facility of low rents. जो बेंगलुरु सिटी है वो बहुत ही नीट और क्लीन है। It allows low cost of living that welcomes people in a large number. यहाँ पर लिविंग का कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा लो है, इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा लार्ज नंबर में लोगों को वेलकम किया जाता है। Bengaluru has a large concentration of IT colleges and educational institutions in India. यहाँ पर आईटी कॉलेजेस भी बहुत ज़्यादा हैं और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस भी हैं। So IT policy was announced for the first time by government of Karnataka in 1992। जो कर्नाटक गवर्नमेंट ने है उन्होंने फर्स्ट टाइम आईटी पॉलिसी यहाँ पर अनाउंस की थी 1992 में। In the Santa Clara Valley, North America, Silicon Valley is located next to the Rocky Mountains. The region experience temperate kind of a climate with temperature hardly dropping below near zero degree centigrade. यहाँ का जो क्लाइमेट है वो बिलो या नियर ज़ीरो डिग्री रहता है। Silicon Valley has the most advanced technological and scientific centers in its vicinity. जो सिलिकॉन वैली है यहाँ पर सबसे ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी और साइंटिफिक सेंटर्स हैं। क्लाइमेट यहाँ का बहुत प्लेजेंट है और क्लीन और अट्रैक्टिव एनवायरनमेंट रहता है। उनके पास इनफ स्पेस है ताकि वो फ्यूचर में और डेवलपमेंट को एक्सपैंड कर सके। इट इज़ वेल कनेक्टेड है रोड्स और एयरपोर्ट से भी, इसलिए यहाँ पर एफिशिएंट और स्किल्ड वर्कर्स और मार्केट्स भी अच्छा है यहाँ का। Other than Silicon Plateau Valley, many other hubs of IT are emerging fast across different cities in India. Silicon Plateau Valley के अलावा इंडिया के अंदर बहुत सारे सिटीज़ में आईटी हब्स इमर्ज हो रहे हैं, जैसे कि न्यू दिल्ली है, मुंबई है, गुरुग्राम है, Chennai, Hyderabad, Pune, Kochi, Chandigarh, Thiruvananthapuram, Bengaluru had an edges over other cities as talented management personnel are available easily. इन सारी सिटीज़ में लोग बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है मैनेजमेंट को लेकर और इजीली अवेलेबल भी हो जाते हैं, इसलिए यहाँ पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो इंडस्ट्रीज़ है वो अच्छे से वेल डेवलप्ड है और वेल सेटल्ड हो रही है।